Hello guys welcome back to my channel और आप देख रहे हैं आर्ट्स क्लब सो आज का जो स्केच है वो है triggeredInsaan का। तो चलिए देखते हैं कि मैं ये स्केच कैसा बना पाता हूँ। Let's start the video.
So guys आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने जो आउटलाइन है triggeredInsaan का मैंने वो कंप्लीट कर लिया है। अब मैं जाऊँगा स्किन टोन की तरफ, मतलब जो लाइट पेंसिल से, uh, मतलब लो ग्रेड की पेंसिल से जो first layer and second layer दिया जाता है, मैं वो अप्लाई कर रहा हूँ स्किन टोन के ऊपर। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने जो पेंसिल यूज़ किया है वो है टू बी की पेंसिल, और मैंने जो पेंसिल को पकड़ा हुआ है वो बिल्कुल पीछे से पकड़ा हुआ है। एक चीज़ अब आप लोगों को हमेशा याद में रखना होगा कि अगर आप लोगों को स्किन टोन में अगर हल्का लेयर चाहिए, मतलब अगर लाइट ग्रेड की पेंसिल से आप, आप लोग शेड कर रहे हैं, फर्स्ट लेयर और सेकंड लेयर दे रहे हैं, तो आप लोगों को पीछे से पेंसिल को पकड़ना होगा, क्योंकि अगर अगला, अगर आप लोग सामने से पेंसिल को पकड़ कर अगर लेयर्स देने की, लेयर्स अपना अप्लाई करने की कोशिश करेंगे तो मेरे हिसाब से जो पेंसिल का ग्रेफाइट है वो ज़्यादा ऑफ्ट, ऑफ्ट होगा स्किन टोन के ऊपर, या फिर ज़्यादा प्रेशर का वजह से आपका जो स्किन टेक्सचर है वो ख़राब भी हो सकता है। सो मैं अगर, अगर आप लोगों को सजेस्ट, सजेस्ट करूँ कि आप लोगों को पेंसिल शेड करते, करते वक्त कैसे पकड़ना है, तो मैं यही कहूँगा कि आप लोगों को पेंसिल पीछे से पकड़िए तो ज़्यादा बेहतरीन होगा, क्योंकि पीछे से आप लोग बहुत ज़्यादा हल्के हाथों, हल्के हाथों का और हल्के लेयर का इस्तेमाल कर सकेंगे। अगर आप लोग पेंसिल को सामने पकड़ेंगे तो उतना ज़्यादा लाइट शेड्स स्किन टोन के ऊपर नहीं बैठेगी। सो, तो अभी बात ऐसा है कि फर्स्ट लेयर और सेकंड लेयर आप लोगों का देना हो गया। अभी फर्स्ट लेयर और सेकंड लेयर देने के बाद बहुत सारे लोग, मतलब जो एमेच्योर आर्टिस्ट होते हैं, मतलब बिगिनर्स होते हैं, वो क्या करते हैं कि बहुत जल्दी जल्दी में ब्लेंड कर देते हैं। टिश्यू पेपर या फिर स्टम्प, पेपर स्टम्प इस्तेमाल करते हैं, या फिर आ, आ, कुछ भी जो ब्लेंड करने का चीज़ें होती है वो कभी काफ़ी ज़्यादा जल्दी से शेड की हुई स्किन के ऊपर बहुत जल्दी से चला देते हैं। मैं इस वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड रखा हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी है, पर मैं अगर कहूँ तो <clears throat> जब भी आप लोग ब्लेंड करने जाएं तो जैसे आप लोग पेशेंस रखकर चीज़ों को शेड करते हैं, डार्क लेयर, डार्क जगहों को या फिर लाइट जगहों को अपने पोर्ट्रेट के ऊपर ऑप्ट करते हैं, देखते हैं कि कौन-कौन सी जगहों पर लाइट है, शेड्स है, लाइट शेड्स है या फिर डार्क शेड्स है, वो ऑब्ज़र्व करके जब आप लोग हल्के हाथों से टाइम लगाकर पेपर के ऊपर ऑप्ट करते हैं तो सेम प्रोसेस से ही हल्के हाथों से या फिर और ज़्यादा पेशेंस के साथ जब शेड, शेड, शेडो का ब्लेंड करने का समय आता है तभी बहुत ज़्यादा हल्के हाथों से ही जो शेड्स आपने अपने पोर्ट्रेट के ऊपर डाली हुई है उन सारे शेड्सों को ब्लेंड कीजिएगा। अगर आप लोग जल्दी में ब्लेंड करने की कोशिश करेंगे तो मेरे हिसाब से जो शेड्स है वो एक दूसरे में अच्छी तरीके से ब्लेंड नहीं होगी। अच्छे से हल्के हाथों से पेशेंस रखकर ब्लेंड करिए, तभी जो dark shades and light and light shades हैं वो एक दूसरे पे मिलकर एक अच्छा स्किन टोन या फिर एक, एक अच्छा स्किन टेक्सचर आप लोगों को देगी। वरना क्या होगा कि बीच बीच में कुछ कुछ जगहों पर अच्छे से ब्लेंड ना होने की वजह से कुछ पैचेस या फिर स्किन में कुछ डिफेक्ट्स दिखाई दे सकती हैं। सो, मैं अगर सजेस्ट करूँ आप लोगों को तो so first layer and second layer देने के बाद अच्छे से ब्लेंड करिएगा, ध्यान लगा के ब्लेंड करिएगा और पेशेंस रख के ब्लेंड करिएगा। पोर्ट्रेट भागा नहीं जा रहा है, पेशेंस रखिए आप अपने ऊपर और हाथों को बिल्कुल रिलैक्स करके हल्के हाथों से एक घंटा दो घंटा लगाकर एक पोर्ट्रेट को first layer and second layer दीजिए। हो सके तो थर्ड लेयर भी दी, दे दीजिएगा। उसके बाद पोर्ट्रेट को टाइम लगाकर ब्लेंड करिए। ब्लेंड करने के बाद जो उससे भी डार्क शेड्स जब पोर्ट्रेट में आप लोग देंगे उसके बाद ब्लेंड करने के बाद क्या होती है कि चीज़ें थोड़ा सा फेड हो जाती है, मतलब डार्क जो शेड्स आप लोग ऑप्ट करेंगे वो उतना ज़्यादा डार्क दिखाई नहीं, नहीं देता। तो मैं कहूँगा कि आ, फिर से हाई ग्रेड का पेंसिल लीजिएगा, मतलब सिक्स बी या फिर एट बी का पेंसिल लीजिए, उसको अच्छे से शार्प करिए। शार्प करने के बाद देखिए कि आपका जो रेफरेंस पिक्चर है वहाँ पे कौन-कौन सी जगह पर डार्क शेड्स हैं, उसके अकॉर्डिंग आप अपने पोर्ट्रेट पर अच्छे से उन सारी डार्क जगहों को ऑप्ट कर दीजिएगा। उसके बाद वापस से ब्लेंड करना होगा। यही प्रोसेस चलेगा बार बार layer wise, blending and shading, blending and shading. इसके बाद ही जो आप लोगों ये ब्लेंडिंग एंड शेडिंग तब तक करिए जब तक आप लोगों को अपना मनपसंद स्किन टोन नहीं मिल जाता और जब तक आप लोगों को ये ना लग जाए कि जो रेफरेंस पिक्चर के स्किन टोन है वो आपके, आपने जो स्केच, आपने, आपने जो पोर्ट्रेट ड्रॉ किया है उसकी स्किन टोन से मैच कर रहा है। सो, इसी तरीके से आप लोग बारी बारी से लेयर वाइज एक पोर्ट्रेट को रियलिस्टिक जो स्किन टेक्सचर है वो बना सकते हैं। तो इसी कुछ तरीके से आप लोगों को पोर्ट्रेट ड्रॉ करनी है। So guys thank you so much for watching and आखिर में ये पोर्ट्रेट दिखने में कुछ इस तरीके का दिखाई दे रहा है। Thank you so much keep supporting keep loving me and एक और चीज़ आप लोगों को दिखानी है, जो कि ये मेरा आर्टिस्ट जीवन का पहला पोर्ट्रेट है और मुझे और ये मैंने रिसेंटली बनाई है। सो, अंतर देख पा रहे हो प्रैक्टिस करने का? हाँ? लौंडे का प्रोग्रेस देख पा रहे हो? हाँ वही है। यही जो चीज़ है जो प्रैक्टिस से आप लोगों को मिलेगा। सो कीप प्रैक्टिसिंग आप लोग मुझे यहाँ से यहाँ तक आने में दो साल लग गए। अगर आप में मुझसे ज़्यादा पोटेंशियल है सो आप लोग यहाँ से यहाँ पे यहाँ पर आने में दो तीन महीने भी लग सकते हैं। Who knows thank you so much watching thank you so much guys.